देश के तमाम छोटे बड़े मुद्दों पर बेबाकी से अपनी राय रखने वाली फिल्म एक्ट्रेस swara bhaskar राजनीति में एंट्री कर रही हैं। सूत्रों के हवाले से मिली खबरों के मुताबिक वह इस लोकसभा चुनाव में महाराष्ट्र की एक महत्वपूर्ण सीट से चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही हैं। आपको बता दें कि कांग्रेस पार्टी की टिकट पर swara bhaskar चुनाव लड़ सकती हैं और कांग्रेस उन्हें मुंबई के उत्तर मध्य क्षेत्र बांद्रा सीट से टिकट दे सकती है। यानी कि जिस तरीके से तमाम तैयारियां चल रही हैं उसके बीच अब swara bhaskar ने भी कहा है कि वह कांग्रेस आलाकमान के संपर्क में है। सूत्रों के हवाले से मिली खबरों के मुताबिक कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने swara bhaskar के नाम पर ध्यान करने का भी आश्वासन दिया है। swara bhaskar को अक्सर ही बीजेपी की नीतियों के विरोध में बोलते हुए देखा गया है। 2020 में उन्होंने महाराष्ट्र में राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में भी देखा गया था और ऐसे में अब जिस तरीके से 2024 में दोबारा से राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू हुई है, swara bhaskar लंबे वक्त तक राहुल गांधी के साथ दिखाई दी है। आपको बता दें कि मुंबई की मध्य उत्तर सीट की बात की जाए तो ये सीट 10 सालों से बीजेपी के कब्जे में है, यानी कि 2014 की बीजेपी की लहर में यह सीट भी उनके कब्जे में आ गई थी। ऐसे में इससे पहले यह सीट 10 साल तक कांग्रेस के खाते में भी रह चुकी है। 2004 में एकनाथ गायकवाड़ तो 2009 में प्रिया दत्त को चुनाव में जीत मिली थी। आपको बता दें कि महाविकास अघाड़ी गठबंधन में 48 महाराष्ट्र की सीटों को लेकर सीट शेयरिंग होना अभी बाकी है। आपको बता दें कि जिस तरीके से swara bhaskar को लेकर चर्चाएं तेज हो चुकी हैं, ऐसे में सीट साझेदारी ना होने तक कांग्रेस पार्टी इसका ऐलान नहीं कर पाएगी और ऐसे में यदि swara bhaskar को चुनाव लड़वाया जाता है तो कांग्रेस पार्टी को एक बड़ी सीट पर वो जीत दिलवा सकती हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।